Hello everyone, welcome back to our channel JK Alerts. तो इस वीडियो में हम और कुछ इंटरेस्टिंग वर्ड्स को देखेंगे और I hope आपको ये वीडियोस अच्छी लग रही होंगी। प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि ये वीडियो कैसी बन रही है। So let's start the video. So आज का जो वर्ड है वो है एमलगमेट। एमलगमेट जो आज का वर्ड है इसका मतलब होता है कंबाइन करना, कोई भी चीज़ को मिलाना। किसी भी चीज़ को जब हम मिलाते हैं तो उसको हम बोलते हैं एमलगमेट करना। एमलगमेट के अगर हम सिनोनिम्स को देखें तो मिक्स इसका एक सिनोनिम हुआ जो कि बहुत ज़्यादा सिंपल है। ऑफ कोर्स कोई चीज़ मिक्स करना, ब्लेंड करना, ये बहुत अच्छा वर्ड है। ब्लेंड मतलब मिक्स करना, कंबाइन करना, मर्ज करना, मिलाना, एमलगमेट का सिनोनिम है। मिंगल, मिंगल आपने सुना होगा, सिंगल से मिंगल होना मतलब सिंगल से डबल होना। तो ऑफ कोर्स जब कोई चीज़ डबल होती है तो ऑफ कोर्स हम मिला के उस चीज़ को डबल कर सकते हैं। ज्वाइन करना, ज्वाइन भी जब हम करते हैं तो हम मिलाते हैं। क्वालिस, ये बहुत अच्छा वर्ड है, क्वालिस, मिंगल और ब्लेंड। क्वालिस, इसकी जो प्रोनाउंसिएशन है वो है क्वालिस। सो ये अमेलगमेट के कुछ सिनोनिम्स हैं। एंटोनिम्स को देखते हैं। एंटोनिम क्या होगा, जब हम किसी चीज़ को कंबाइन करेंगे तो उसको क्या करेंगे, स्प्लिट करेंगे, तोड़ेंगे। तो स्प्लिट करना, सेपरेट करना, अलग अलग करना, तो ये इसके एंटोनिम्स हुए। नेक्स्ट जो वर्ड है वो है प्रोमलगेट। प्रोमलगेट, प्रोमलगेट का मतलब होता है कोई चीज़ को फैलाना, किसी चीज़ को फैलाने को हम प्रोमलगेट कहते हैं। जैसे कोई भी वीडियो कोई अपलोड करता है, जैसे यूट्यूब पे अपलोड करता है, तो उसको हम पब्लिक पब्लिसाइज कर देते हैं ताकि पब्लिक देखे, हर एक इंसान देखे। तो मतलब किसी भी चीज़ को हम जब फैला देते हैं तो उसको हम प्रोमलगेट कहते हैं। प्रोमलगेट के जो सिनोनिम्स हैं वह है ब्रॉडकास्ट करना, ब्रॉडकास्टिंग करते हैं हम जब किसी चीज़ को फैला देते हैं, पब्लिसाइज कर देते हैं ताकि पब्लिक देखे, ऑफ कोर्स फैलाना। प्रोपोगेट करना, प्रोपोगेशन करना। डिसिमिनेट तो बहुत अच्छा वर्ड है, डिसिमिनेट आपको ज़रूर देखने को मिल सकता है एग्जाम में। डिसिमिनेट मतलब फैलाना, प्रचार करना, फैलाना, मतलब आपका सबको, मतलब सब वर्ड्स का आपको मतलब पता होना चाहिए। सर्कुलेट करना, कोई चीज़ सर्कुलेट करेगी तो ऑफकोर्स वो फैलेगी। ट्रांसमिट करना, जब आप कोई चीज़ किसी को भेजोगे तो ऑफकोर्स वो फैलेगी। तो ये सब इसके सिनोनिम्स हुए प्रोमलगेट के। एंटोनिम्स की बात करें तो या तो किसी चीज़ को आप फैलाओगे या तो उसको दबा दोगे। किसी चीज़ को दबाना मतलब सप्रेस करना, रिप्रेस करना भी इसका एंटोनिम हुआ। कंसील, कंसील का मतलब होता है छुपाना। तो ऑफकोर्स इसका ये एंटोनिम बना कि जब आप किसी चीज़ को फैलाते हो तो ये तो हो गया प्रोमलगेट का मतलब, बट इसका एंटोनिम इसका उल्टा हुआ, आप उस चीज़ को छुपा दोगे तो वो हो गया कंसील। बॉटल अप, बॉटल अप भी हो गया एंटोनियम प्रोमलगेट का। तो ये दो बहुत अच्छे वर्ड्स हैं, इनको बार बार पढ़िए। सो नेक्स्ट वर्ड जो है वो है कार्पिंग। कार्पिंग का मतलब होता है कंप्लेन करना, उन चीज़ों की कंप्लेन करना जो इंपॉर्टेंट नहीं होती। बार बार कंप्लेन करना मीन्स कार्पिंग। या ऐसा बोल सकते हो कि किसी के फॉल्ट को फाइंड करना, मतलब बार बार मतलब किसी को ये कहते रहना कि तुम्हारी ये गलती है, ये गलती है, ये गलती है, तो इस चीज़ को कार्पिंग बोलते हैं। सो, कार्पिंग के अगर सिनोनिम्स की बात करें तो कंप्लेनिंग कॉमन है, बट ग्राउसिंग, ग्राउसिंग का मतलब कंप्लेनिंग, अगेन कार्पिंग, कंप्लेन करते रहना, किसी के किसी के दोषों को खोजते रहना कि तुम्हारे में ये प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम है। विनिंग, डेप्रिकेटरी, किसी को क्रिटिसाइज भी करते रहना, एक तरह का क्रिटिसाइज ही हुआ। जब हम किसी की कंप्लेन करते रहते हैं तो इनडायरेक्टली हम उसको क्रिटिसाइज ही कर रहे हैं। अगर मैं इस वर्ड का मतलब आपको बता रहा हूँ कि कंप्लेन करना, तो इसका सिर्फ मतलब कंप्लेन करना नहीं है। एक वर्ड को हम बड़े सारे कंटेक्स्ट में यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि मैंने अभी बताया कि कार्पिंग का मतलब कंप्लेन करना होता है, बट कार्पिंग को हम ऐसा भी कह सकते हैं कि किसी के आ, किसी को क्रिटिसाइज करना एक तरह का। तो क्योंकि जब हम किसी को कंप्लेन करते हैं, किसी की कंप्लेन करते हैं, तो हम एक तरह का उसको क्रिटिसाइज करते हैं। तो आपको एक मतलब आपकी जो सोच होनी चाहिए वो थोड़ी सी ब्रॉड होनी चाहिए, ताकि आप सिर्फ एक वर्ड को एक ही मीनिंग में ना लें। जैसे अगर मैंने बोला कि कार्पिंग का मतलब कंप्लेनिंग है, तो सिर्फ कंप्लेनिंग तक ही आप सीमित ना रहो, थोड़ा सोचना है आपको, क्योंकि जब आपको एग्जाम में सिनोनिम्स पूछे जाएंगे तो कभी-कभी वो इतने क्लोज ऑप्शंस दे देते हैं कि आपको डिसाइड करना पॉसिबल नहीं हो पाता है। सो, आपको सोचना है इन वर्ड्स के। अगर मैं एंटोनिम्स की बात करूं तो हो गया सेटिस्फाइड। अब सेटिस्फाइड इसका एंटोनिम कैसे हो गया? क्योंकि जब आप वही इंसान कंप्लेन करते हैं जो दूसरों से सेटिस्फाइड नहीं हो सकते। सपोज करो किसी ने कोई काम दिखाया है आप लोगों को और आप सपोज नहीं कर पाए वो काम, तो आप उस चीज़ की कंप्लेन करोगे। क्यों? क्योंकि आप उस काम से सेटिस्फाई नहीं हो पाए। तो इसका एंटोनिम हो गया सेटिस्फाइड, कंटेंट। नेक्स्ट जो वर्ड है वो है बॉल्स्टर। बॉल्स्टर होता है किसी की स्ट्रेंथ को बढ़ाना। जैसे आप लोगों के फ्रेंड्स होंगे और जब भी कोई आप प्रॉब्लम में फंसे होंगे तो आपके फ्रेंड्स आपकी हेल्प करने आते हैं, तो आपको वो स्ट्रेंथन करते हैं, आपको वो बॉल्स्टर करते हैं, आपको वो आपकी वो स्ट्रेंथ को बढ़ाते हैं, आपको वो सपोर्ट करते हैं। तो बॉल्स्टर हो गया किसी को सपोर्ट करना, किसी की स्ट्रेंथ बढ़ाना। सो, इसके सिनोनिम्स हो गए सपोर्ट करना, स्ट्रेंथन, फोर्टिफाई, फोर्टी फोर्टिफाई मतलब फोर्टिफिकेशन करते हैं ना, मन में घरों के चार, सपोज करो आप अपने घर के चारों तरफ दीवार खड़ी कर देते हो। वो क्यों? ताकि आपके जो घर है, आपके घर को सपोर्ट बनी रहे कि बाहर से कोई अंदर ना आ सके। फोर्टिफिकेशन करना, स्ट्रेंथन करना, सपोर्ट करना, रेनफोर्स सेम बॉल्स्टर करना, बूस्ट, बूस्ट करना, ऑफ कोर्स किसी की स्ट्रेंथ को बढ़ाना। एंटोनिम की बात करें तो एंटोनिम हो गया वीक करना, किसी को वीकन करना, कमजोर करना किसी को। अंडरमाइन बहुत अच्छा वर्ड है, अंडरमाइन मतलब किसी को कमजोर करना। सो, इस वीडियो में हमने अच्छे चार वर्ड्स को कवर किया है। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.